basic English क्लास चल रही थी। आप यहाँ पर बिल्कुल शुरुआती इंग्लिश सीख रहे हैं। शुरुआत से इंग्लिश को पढ़ना, लिखना, सही तरीके से बोलना और कैसे हम बिना ग्रामर की मिस्टेक के इंग्लिश को लिखें, वाक्य बनाएं, सेंटेंसेस बनाएं, पढ़ना नहीं आता तो उनको किस तरीके से रीड करें, उनका प्रोनाउंसिएशन बताया मैंने। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि हम एक बिल्कुल सही तरीके से करेक्ट वे में हम जो इंग्लिश का सेंटेंस होता है ना, छोटे से छोटा, बड़े की बात नहीं कर रही हूँ मैं, बात कर रही हूँ बिल्कुल छोटे स्मॉल सेंटेंसेस की बात, तो आप किस तरीके से बनाएंगे। जैसे कि यहाँ पर है वह अध्यापक है, सेंटेंस है कि वह अध्यापक है, बहुत छोटा सेंटेंस है, तो आप इसको बिल्कुल सही तरीके से कैसे ट्रांसलेट करेंगे। अगर आप बिगनर हैं, बिल्कुल शुरुआती लेवल पर अभी इंग्लिश को सीख रहे हैं, तो कैसे आप ठीक लिखेंगे इसको, क्या आपको आना चाहिए, कितना आपको आना चाहिए कि जिसके लिए आप ये सेंटेंस बिल्कुल परफेक्ट लिख पाएँ। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा है ही इज़ अ टीचर, वह अध्यापक है। अगर लेडी की बात होगी, वुमेन की बात होगी तो शी लिख देंगे, नहीं तो he. He is a teacher. अब यहाँ पर ही इज़ क्यों आया है, ठीक है, ही तो आपको पता चल गया, वह का सेंस देता है, वह का मीन है। नेक्स्ट सेंटेंस है मैं थका हुआ था। मैं क्या था, मैं थका हुआ था, तो I was tired आया है यहाँ पर। I was क्यों आया है, I am tired क्यों नहीं आया, ठीक है। नेक्स्ट है वह खेलती है, she plays, यहाँ पर एस लिखना है, she plays, S लगेगा, ठीक है। तो she plays, तो यहाँ पर she plays क्यों आया है, she plays क्यों आया, she is play क्यों नहीं आया, she is play क्यों नहीं आया। और यहाँ पर प्ले के आगे एस क्यों लगा है, प्ले क्यों नहीं आया, प्ले का प्लेज हो गया, ऐसा क्यों हो गया, ये हो गया। फिर है उसने खेला, she played, अब यहाँ पर प्लेड क्यों आया है, she is play क्यों नहीं आया। इस तरीके से वह कल खेलेगी, she will play tomorrow, she will play tomorrow, will क्यों आया है, ठीक है, विल क्यों आया है। बिल्कुल बेसिक लेवल की इंग्लिश है, बिगनर्स की इंग्लिश है, जिनको अभी शुरुआती लेवल पे समझना मुश्किल हो रहा है उनके लिए है। एडवांस तो आप सीख जाएंगे जब आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो इस तरीके से ये जो सेंटेंसेस मैंने बताए, तो यहाँ पर आपको ऐसे कंफ्यूजन रहता होगा अगर आप बिगनर हैं। तो जब भी हम टाइम की बात करते हैं ना, मतलब समय के अकॉर्डिंग इन सेंटेंसेस को बनाया गया है। अब समय के अकॉर्डिंग, समय के अनुसार इन वाक्यों को बनाया गया है, तो हम कैसे बनाएं, कहाँ से शुरुआत करें, तो इसके लिए आपको शुरुआत करनी होगी टेंसेस से। तो यहाँ पर मैं बिल्कुल, आ, टेंसेस का बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको क्लियर करूँगी, एडवांस नहीं, बेसिक कॉन्सेप्ट ध्यान रखें। एडवांस के हैं तो आप नहीं हैं उनके लिए ये है बेसिक कॉन्सेप्ट बिगनर्स के लिए।
जैसे कि, तो चलिए देख लेते हैं, बेसिक लेवल की इंग्लिश है, बिगनर्स के लिए है, तो चलिए देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए tense के बारे में। tense जो है हमें टाइम के बारे में बताता है कि कौन सा काम कौन से समय में हुआ है। ये हमको इस tense को पढ़ने के बाद, जानने के बाद हमको पता चलता है, तभी हम एक सेंटेंस को एकदम करेक्ट वे में लिख सकते हैं। बिना tense के हम नहीं लिख सकते हैं। इसके बाद कुछ और कंसेप्ट होते हैं, लेकिन पहले आप टेंसेस को सीखें। अब यहाँ पर मैं बताती हूँ कि टेंसेस के टाइप। तो यहाँ पर मतलब तो आप समझ गए कि tense जो है हमको समय के बारे में बताता है। अब आपको पता होना चाहिए इसकी टाइप्स, कितनी टाइप्स होती है टेंसेस की। तीन टाइप्स है। कौन-कौन सी है? प्रेजेंट tense, जिसको कि हम हिंदी में बोलते हैं वर्तमान काल। नेक्स्ट सेकेंड टाइप है पास्ट tense, जिसको कि हम बोलते हैं भूतकाल हिंदी में। फ्यूचर tense यानी कि भविष्य काल। तो कौन सा जो काम है वो प्रेजेंट टाइम में हुआ है, कौन सा काम पास्ट में हो चुका था, ठीक है, पास्ट में हुआ था, फ्यूचर में कौन से काम होंगे। ऐसे इनको डिवाइड किया गया है, बांटा गया है समय के अनुसार। जब हमको इनके बारे में पता होगा तभी तो हम सेंटेंस को बनाएंगे ना, हम कौन से समय की बात कर रहे हैं। अब इनको भी, इन तीनों tense को भी, इनको भी चार चार पार्ट्स में बांटा गया है। कौन से हैं वो अभी मैं बताऊंगी। इसके फोर पार्ट्स हो गए, इसके भी फोर पार्ट्स होंगे और इसके भी फोर पार्ट्स होंगे। तो इन तीनों के चार चार पार्ट्स होंगे। और वो कौन से पार्ट्स हैं? जैसे कि हर tense के चार रूप होते हैं, इनडेफिनेट या सिंपल। कहीं पर इसको इनडेफिनेट यानी दोनों ही सेम है, इनडेफिनेट tense भी बोलते हैं और सिंपल tense भी बोलते हैं। फिर इनको आपको याद करना है, ये आपको याद होने चाहिए, जिसके थ्रू आप सेंटेंसेस बनाएंगे ना, तो इनडेफिनेट को ही सिंपल बोलते हैं। फिर है कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस, ठीक है, और फिर है परफेक्ट, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। इंडेफिनेट जिसको बोलते हैं सिंपल, नेक्स्ट है कंटिन्यूअस, फिर है परफेक्ट, थर्ड नंबर पे नंबर यही रहेंगे इनके, फोर्थ पे है perfect continuous tense, perfect continuous. तो शुरुआत कर रहे हैं तो थोड़े से नाम भी अटपटे आपको लगेंगे, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous. अब क्या होगा, अब कैसे बांटा गया इनको, जैसे कि इन, इन जो चारों पार्ट्स हैं ना, इनके आगे जिस tense की बात करें उनका नाम लगा दें, उनका नाम लगा दें। कैसे, जैसे कि है प्रेजेंट tense, क्या है प्रेजेंट tense, तो सबसे हम पहले बोलेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट tense, ठीक है, और फिर बोलेंगे present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. Number second पे है पास्ट tense, तो पास्ट इंडेफिनिट tense बन जाएगा, पास्ट कंटिन्यूअस tense बन जाएगा, पास्ट परफेक्ट tense बन जाएगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. फिर हम बात करेंगे फ्यूचर की, तो फ्यूचर इंडेफिनिट tense बन जाएगा, फ्यूचर कंटिन्यूअस tense बन जाएगा, फ्यूचर परफेक्ट tense बन जाएगा, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense बन जाएगा। तो आप इनको अलग-अलग करके लिखें।
पहले प्रेजेंट के ये चारों पार्ट्स लिखें, इनके आगे प्रेजेंट नाम लिखना है आपको। फिर क्या करना है, पास्ट tense है ना, उसके चारों ये पार्ट्स लिखिए। क्या करना है, इनके आगे आपको पास्ट नाम लिखना है। फिर फ्यूचर के और फ्यूचर, इन चारों पार्ट्स बनाए इनके और फ्यूचर नाम लिख देना है इनके सामने। इस तरीके से आप इनको अलग-अलग डिवाइड करें और इनको एक दो बार बोलें अगर आप बिगनर हैं तो। याद कर लें, फिर याद हो जाएंगे। तो टोटल tense हो गए हैं ट्वेल्व। ट्वेल्व कैसे हो गए? फोर हो गए प्रेजेंट के, फोर हो गए पास्ट के और फोर ही हो गए किसके, फ्यूचर के। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो गया, तो इनको काउंट करें आप, ट्वेल्व हो जाएंगे। तो ट्वेल्व टेंसेज है। ट्वेल्व टेंसेज के कॉन्सेप्ट आपको आने चाहिए। धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। हर एक tense का, हर एक tense का सेंटेंस आपको देखना पड़ेगा। कैसे क्या देखेंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगी। इतना बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक इंट्रोडक्शन है टेंसेस का। बिल्कुल बिगनर है तो आपको ये भी नहीं पता होगा, अगर पता है थोड़ा कंफ्यूजन होगा तो वो दूर हो गया होगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, इस प्रकार से आप टेंसेस सीख लेंगे। उसके बाद क्या होगा, इस प्रकार इन सभी tense के तीन प्रकार के सेंटेंसेस बन सकते हैं। थ्री टाइप्स के सेंटेंसेस हम बन। सबसे पहले कौन-कौन से सेंटेंसेस है, तो सबसे पहले आप एफर्मेटिव सेंटेंसेस बनाते हैं। एफर्मेटिव सेंटेंसेस कौन से होते हैं? जो नेगेटिव नहीं होते, जिसमें नहीं का इस्तेमाल नहीं होता, नॉट का इस्तेमाल नहीं होता और ना ही हम उसमें कोई क्वेश्चन करते हैं, कोई प्रश्न नहीं करते। नेक्स्ट वन है नेगेटिव सेंटेंसेस। नेगेटिव सेंटेंसेस कौन से? जिसमें नॉट का यूज़ होता है कि हम ये काम नहीं करते हैं, हम वहाँ नहीं जाते हैं, इस तरीके के सेंटेंसेस होंगे ना, वो नेगेटिव में आप बनाएंगे। नेक्स्ट थ्री नंबर पे है इंटरोगेटिव सेंटेंसेस। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस मतलब कि प्रश्नवाचक वाक्य। तो प्रश्नवाचक वाक्य भी आप बनाना कैसे सीखेंगे? जब आपको टेंसेस आएंगे। नेगेटिव सेंटेंसेस भी आप बनाना कैसे सीखेंगे? जब आपको टेंसेस आएंगे। सिंपल सेंटेंसेस भी आप बिल्कुल करेक्ट, बिना किसी गलती के आप बनाना सीखेंगे जब आपको टेंसेस आएंगे। तो इस तरीके से ये जो तीनों प्रकार के tense सेंटेंसेस होते हैं उनको आप बनाना सीख पाएंगे अगर आपको टेंसेस आएंगे। तो चलिए इतना क्लियर हो गया होगा। मैं आगे आपको सेंटेंसेस भी बनाना सिखाऊंगी। फिर है यहाँ पर सबसे पहले इतना कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया, यहाँ से टेंसेस स्टार्ट हो जाते हैं। इतनी सी जानकारी आपको चाहिए, इतना सा इंट्रोडक्शन आपको चाहिए। क्या है, सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है प्रेजेंट इंडेफिनिट tense, क्योंकि पहला यही है, ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट tense. तो हम क्या करेंगे, इन चारों इसकी जो टाइप्स है ना उनकी स्टडी करेंगे, उनको पढ़ेंगे, उनको समझेंगे। तो देख लेते हैं, बिल्कुल शॉर्ट में मैं यहाँ पर बताऊंगी, कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर करूंगी शॉर्ट में, ज़्यादा डीप में गहराई में ना जाए। सबसे पहले जैसे ये हो गया present indefinite tense. Present indefinite tense, अब इसके बारे में आप समझें, प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में क्या होता है, इस tense के वाक्यों से केवल इतना ही पता चलता है कि काम जो है वर्तमान समय में होता है, प्रेजेंट टाइम में होता है, लेकिन पूर्ण होने मतलब कि कंप्लीट होने या अपूर्ण यानी कि इनकम्प्लीट होने का पता नहीं चलता। कब पूरा होता है और इनकम्प्लीट रहता है इसका यहाँ पर पता नहीं चलता है। सेंटेंस देखेंगे जैसे कि राम स्कूल जाता है, काम प्रेजेंट टाइम में होता है, ठीक है, प्रेजेंट टाइम में होता है, लेकिन पूरा होता है या अधूरा है ये यहाँ पर क्लैरिफाई नहीं किया गया है। तो राम स्कूल जाता है, राम गोज टू स्कूल। अब क्यों यहाँ पर गोज आया, तो ये सब आप टेंसेस के थ्रू सीखेंगे। अभी मैं सिर्फ इंट्रोडक्शन यहाँ पर बता रही हूँ आपको किस तरीके से आप वाक्य बनाएंगे। यहाँ पर है किस तरीके के वाक्य इस tense में आएंगे, ये मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ, क्लियर कर रही हूँ। वे क्रिकेट खेलते हैं। अब उन्होंने क्रिकेट खेल लिया है या फिर खेल रहे हैं, कुछ कंफर्म नहीं है, तो they play cricket, कुछ कंफर्म नहीं है, तो ऐसे सेंटेंसेस हाँ प्रेजेंट टाइम में होता है, ये सेंस देता है ये। और भी डीप में मैं आपको आगे बताऊंगी। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि काम पूर्ण होने या अपूर्ण होने का पता नहीं चलता, पूरा होने या अधूरा होने का पता नहीं चलता है, बस इतना पता चलता है कि काम प्रेजेंट टाइम में होता है, ठीक है, होता है, होता है, ती है, ते है का सेंस भी आता है हिंदी के सेंटेंसेस में। उस कॉन्सेप्ट को मैं आगे क्लियर करूंगी। अभी बिल्कुल बेसिक से आप इनकी डेफिनेशंस यानी इनके बारे में आप जानें और समझें। फिर है present continuous tense. Present continuous tense में क्या होता है, आपको नाम याद होने चाहिए। आप पहली बार पढ़ेंगे तो ये नाम भी बहुत मुश्किल से आपको याद होंगे, थोड़ा टाइम लेंगे, थोड़ा टाइम लगेगा, बट धीरे धीरे हो जाएगा। इस tense के वाक्यों यानी सेंटेंसेस से पता चलता है कि काम वर्तमान समय में हो रहा है, हो रहा मतलब कि कंटिन्यूटी को ये दिखाता है, लेकिन अभी पूरा नहीं हुआ है, काम हो रहा है, ऐसा सेंस होगा। कैसे हो रहा है, जैसे कि वह स्कूल जा रहा है, रहा है, रही है, ऐसा सेंस आएगा इस, अ, tense में। तो वह स्कूल जा रहा है, वह खेल रहा है, वह पढ़ रहा है, वह अपना होमवर्क कर रहा है, इस तरीके के वाक्य आएंगे। काम जो है कंटिन्यू है, जारी है, लेकिन अभी पूरा हुआ है या ऐसा नहीं पता चल रहा है इसमें, अभी पूरा नहीं हुआ है, चल रहा है लेकिन अभी पूरा नहीं हुआ वर्तमान समय में। अब यहाँ पर इज़ क्यों लगा है, I N G लग गया गो के आगे, तो ये आप डिटेल में जब समझेंगे तो मैं आपको क्लियर करूँगी। वह स्कूल जा रहा है, he is going to school. मैं भोजन खा रही हूँ, I am eating food, इस तरीके से, मतलब कि मैं खाना खा रही हूँ, भोजन खा रही हूँ, I am eating food.
नेक्स्ट tense की तरफ चलते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट tense. अब इससे क्या पता चलता है कि इस tense के वाक्यों से पता चलता है कि काम पूरा हो चुका है, काम कंप्लीट हो चुका है, लेकिन पूरे हुए ज़्यादा देर नहीं हुई। अब इसमें कैसे सेंटेंसेस आएंगे, जो भी आप रिसेंटली काम करते हैं ना, जो भी अभी अभी आपने पूरे किए हैं ना, वो इस tense के थ्रू आप बना सकते हैं, इस tense की हेल्प से आप बना सकते हैं इंग्लिश में। कुछ सेंटेंसेस देख लेते हैं, जैसे कि उसने खाना बना लिया है, अभी भी बना बनाकर पूरा किया है अपने काम को, तो she has cooked food. अब she has क्यों आया, कुक्ड क्यों आया, ये और डिटेल में आगे जानेंगे। उसने खेल लिया है, उसने खेल लिया है, he has played. और हिंदी में अगर इसको पहचानेंगे ना, उस किसी ने कोई काम कर लिया है या कर चुका है, ऐसा सेंस आएगा, चुका है, चुकी है, लिया है, दिया है, ऐसा सेंस आएगा। नेक्स्ट लास्ट जो है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस tense, ये चौथा पार्ट है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. इस tense के वाक्यों से पता चलता है कि काम कुछ समय से वर्तमान समय में लगातार हो रहा है, लेकिन अभी पूरा नहीं हुआ, पूरा नहीं हुआ है और लगातार हो रहा है, कंटिन्यू है, ये दो सेंस आएंगे इसमें, ठीक है। पूरा नहीं हुआ है लेकिन जारी है। मैं दो घंटे से यह पुस्तक पढ़ रहा हूँ, मैं दो घंटे से पढ़ रहा हूँ, कंप्लीट तो नहीं हुआ है, कुछ काम तो कंटिन्यू है, चल रहा है, अभी भी जारी है, कुछ हो गया है लेकिन अभी जारी है किताब को पढ़ना, कुछ पन्ने तो मैंने पढ़ लिए हैं, तो I have been reading this book for two hours. इसको इंग्लिश में किस तरीके से बनाया जाता है ये मैं आगे नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगी। नेक्स्ट और देख लें आप इसका एक एग्जाम्पल। तीन बजे से बारिश हो रही है, तीन बजे से बारिश हो रही है, कब तक होगी कुछ नहीं पता है, काम कंटिन्यू है बारिश होने का, तो it has been raining since three o'clock. तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक tense का कंसेप्ट क्लियर किया है, क्योंकि आप इस एक tense को पहले अच्छी तरीके से बनाना सीख जाएं, पहचानना सीख जाएं, वाक्यों को, हिंदी के सेंटेंसेस को इस tense से related English में बिल्कुल बिना किसी मिस्टेक के ट्रांसलेट करना सीख जाएं। उसके बाद हम नेक्स्ट जो टेंसेज है ना, दो पार्ट्स, उनकी तरफ जाएंगे। इतना मैंने कॉन्सेप्ट क्लियर किया है उनके लिए जिनको अभी भी टेंसेस के बारे में कंफ्यूजन है, मतलब नहीं आते हैं उनको, अभी वो शुरुआत कर रहे हैं तो उनके लिए है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले सेंटेंसेस बनाना मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले आपको टेंसेस की टाइप्स याद करनी है और इनके ये चारों parts, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous, इस तरीके से अलग-अलग करके याद कर लें और इनको बोलने की भी प्रैक्टिस करें कि शुरुआती लेवल पे इनको बोलना भी मुश्किल होता है। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई एजुकेशनल क्लास के साथ। तब तक के लिए thank you so much.